नमस्ट कर दो सो वलकम बाक टियो ओन चैनल वेल्ट सागा कल्यान जूलर्स का आप यह पी होने वाला है अब ऐसा कंपनी कल्यान जूलर्स कैसी है इसी सेक्टर के जो लिस्टेड पियर्स है इनके जैसे की टाइटन जैसे की टीबीजी वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं और उनक कंपनी के फंडामेंटल से जाने से पहले कंपनी के प्रमोटर्स के बारे में जानते हैं कंपनी के जो प्रमोटर है मिस्टर टी एस कल्यान रमन इस इंडस्ट्री के काफी जाने पहचाने जाने माने नाम है और कंपनी बहुत सालों से काफी बहुत डिकेड से इसी बिजनस म नहीं होगा अगर customer satisfaction optimum level का नहीं है तो जिसके चलते company ने कई सारे brands establish करें हैं जिसके चलते company में जो customer satisfaction है उसको काफी महत्ता दी गई है अगर आप बात करें company के brands की तो कई प्रकार के brand segment बना करके रखे हुएं जिसमें की अगर आप बात करें पोल की diamonds अगर आप बात करें handy craft antique jewelry अगर आप बात करें uncontainment तो हर एक segment के लिए उन्हों ने customer satisfaction के लिए separate brands बना करके रखे हुएं everyday diamond everyday jewelry अगर आप बात करें जो big fat Indian weddings की demand होती है उसको cater for करने के लिए company ने एक separate segment बना करके रखा हुए जिसका नाम है महूरत बेसिकली इंडियन जो big fat Indian weddings है उनकी requirement को ध्यान में रखते हुए इस brand के through you know jewelry segment बनाए गया है जो की इंडिया में as an as an Indian weddings काफी ज्यादा फेमस है company के fundamentals को अभी और भी deep समझेंगे पहले तो समझते हैं company के जो यह brands हैं वो कहां पर sell out हो रहे हैं तो broadly आपको यह पता होना चीए कि इसकी presence इंडिया के अलावा gulf corporation gulf countries में भी है जहां पर इनका जो business है approximately 20% plus का revenue इनका वहां से आता है plus 80% के आस पास का revenue इनका इंडिया से generate हो करके आता है लेकिन इंडिया में as an industry अगर हम लोग बात करें अगर as an industry इनका कितना बड़ा contribution है तो as an industry इंडिया में इनकी जो jewelry की presence है jewelry market की presence है कल्या जूलर्स की वो है 1.8% की मतलब 1.8% का share यह overall jewelry market का cater for करते हैं अगर organized jewelry के market के बारे में बात करें क्योंकि काफी सारा jewelry का business काफी ज्यादा unorganized इंडिया में तो अगर organized के बारे में बात करें तो almost 6% के आसपास इनका जो presence है वो 6% का market share है organized jewelry market में वहीं पर अगर हम लोग बात करें leadership की तो Titan का जो organized jewelry market में share है that is almost 12.5% मतलब कल्या जूलर्स से almost double और अगर total business के बारे में बात करें तो Titan का जो business है that is Tanish का जो business है वो है almost 4% के आसपास जो की almost double है विजावी कल्या जूलर्स तो दोस्तों अगर बात करें कि इनका gulf countries में अगर presence है तो कितना presence है तो इनके जो 30 showrooms हैं वो हैं middle east countries में that is gulf countries में और इसके लाबा 107 showrooms इंडिया में different states में around 21 states and unit directories में मिल करके 107 stores इंडिया में already located है अगर हम लोग बात करें इनका जो revenue generation है कहां से main business आ रहा है निकल करके तो approximately 75% के आसपास जो इनका revenue है वो आता है gold jewelry से plus जो बचा हुआ जो revenue है वो आता है other segments like studied diamonds and you know various other category of jewelry तो basically जो gold jewelry है वो contribute करती है 75% of total revenue दूस्तों जो चीज़ देखने वाली है और unworth highlighting वो आपके सामने मैंने लाकर के रख दी है वो है company के financials जिसको देखे बिना आप company में investment के बारे में decision नहीं ले सकते है अभी मैं इसको compare भी करूँगा इस sector के leader से फिलहल बात करें company के performance के अगर आप बात करें company में company wasn't profit profit after tax के बारे में बात करें तो company profit में थी वही पर March 2019 में it surprisingly came into loss that is 48 million की loss में थी in March 2019 that is financial year 18-19 में अगर हम लोग बात करें March 2020 में तो company wasn't profit और अभी December 2020 के बारे में बात करें जैसे FY 2021 के बारे में बात करें loss making होती है या फिर जिस company के financials थोड़ा सा ड्विंडिलिंग होते हैं investment purpose के लिए मैं थोड़ा सा उसमें careful रहता हूँ और दोस्तों ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ profitability में ही जटका मिल रहा है या dent मिल रहा है अगर आप revenue देखें तो revenue भी काफी ज्यादा fluctuate हो रहा है क्योंकि company जिस business model में है वो totally dependent है gold जो गोल्ड काफी ज्यादा fluctuate करता है अगर company के total revenue के बारे हम बात करें तो revenue 1.05801 million फिर 98 million फिर उसके 101 million फिर उसके आद भी 55 तो भी फिलाल तो भी एक quarter बाकी ही है तो कहने का मतलब क्या है company की जो performance वो काफी dwindling है as compared to the various listed other listed players like tanish वहीं पर अगर हम लोग इनके listed players like tanish के बारे में बातचीत करें तो आप आएंगे अगर quarter on quarter बात करें quarter the quarter company के performance के बारे में बात करें तो आप आएंगे tanish is far more superior as compared to kalyan jewelers अगर आप बात करें net profit की तो आप आएंगे net profit has been constantly increasing अगर आप बात करें financial years की तो March 2016, March 2017, 18, 19, 20 1162, 1374, 1517 तो तीन सालों में जहां पर आपको kalyan jewelers में काफी dwindling काफी dwindling काफी ऊपर नीचे आपको profits दिखाई पड़ रहे थे वहीं पर यहां पर आपको stable और continued growth दिखाई पड़ रहे है as far as net profitability is concerned तो इसमें तो clear होगे, एक चीज़ तो बिल्गू clear होगे कि company के fundamentals में उतनी strength नहीं है जो कि already listed players like Titan में already available लेकिन ध्यान में देने वाली बात है कि जो Titan है, Titan का segment बहुत wide Titan is also, you know, Titan सिर्फ jewelry नहीं देखता है, Titan का एक segment है तनिश जो की jewelry देखता है इसके लाबा Titan के पास eyewear भी है, Titan के पास watches भी है और Titan के पास अलग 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 तरह के brands भी है जो को की Titan promote करता है, लेकिन कल्यान Jewelers is pure pure jewelry play only कुछ और important facts आपको बताता हूँ, कि जो कल्यान Jewelers है उसमें 1700 क्रोड का investment एक बहुत बड़े FIA है जो कि Warburg Pincus है, इनका इसका इभी recently नाम आपने सुना होगा, Adani Ports में जो stake खरीदने वाले है तो Warburg Pincus का 1700 क्रोड का already investment इस company पर हो रखा है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है company के fundamental spec FIA को यकीन है लेकिन अगर बात करें price to earning ratio की, तो अब price to earning ratio देखेंगे तो जहां पर Titan का price to earning ratio is almost 185, वहीं पर company का price to earning ratio is 51 और लेकिन industry के बारे हम बात करें, तो industry का price to earning ratio is 23 तो company अगर बात करें, Titan से तो Titan से तो सस्ती है, undervalued है लेकिन industry से अभी भी जो price band company का है, वो थोड़ा सा overvaluation की तरफ दिखाई पड़ता है लेकिन believe you me guys, according to me, मेरे साब से जो price है वो ज्यदा matter नहीं कर रहा है तो कि मेरे साब से price reasonably well valued है, as compared to the business, जिस परकार से company का business है उस अब से 51 का P is reasonably very well valued अब price to earning में तो आपको बाता चलता है, company की valuation ठीक ठाकी है जैना ज्यदा सस्ती न ज्यदा महंगी, लेकिन अगर बात करें, operating profit margin की जो company business करती है, उसमें कितना पैसा बचा पा रही है profit के रूप में तो कितने margins पर काम कर रही है, तो वो है 5.91% जो की कम है, as compared to Titan, जिसमें की profit margin आता है तकरीबन 12% के आसपास वहीं पर TBZ के बारे मात करें, तो TBZ में जो profit margin है, almost 6.5% का है तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब है, company बड़ी ही इमानदार company है क्योंकि margins कम रख रही है, customers को benefit ज़्यदा दे रही है, तो अगर अगली बार gold jewelry खरिदना चाहते हैं, तो कल्यान की तरफ आप सोच सकते हैं, because they are working with a very thin margin, तो as a customer, you can very well look forward to कल्यान Jewelers for buying fresh jewelry, और इसको substantiate कर रहा है, अगर बात करें, company के profit margins की, तो company का profit margin काफी wafer thin है, 1.4% के आसपास, जबकि अगर titan के बारे में बात करें, तो 12% का profit margin है और अगर हम लोग बात करें, TBZ की तो 6.3% के आसपास का profit margin TBZ काम करते हैं, TBZ मतलब, त्रिभूवन तो फिलाल दोस्तों, अगर आप आप आएं, तो आप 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 आएंगे company का जो fundamentals हैं, वो company के fundamentals are basically as compared to peers थोड़ा सा week दिखाई पड़ रहे हैं दोस्तों, मैं इसको titan से compare ही नहीं कर रहा हूँ क्योंकि titan के पास कुछ और भी businesses हैं यह से कि मैंना को बताया है, watches, eyewear लेकिन TBZ, Tribhu Vandas जो की clear cut jewelry segment के player है, उनसे compare करें तो इनका price to earning ratio is close to 13 जबकि industry का PE is around 67-68 और कल्यान Jewelers का PE चल रहा है वो approximately 50 plus चल रहा है, तो मेरे साब से जो price band रखा गया है कल्यान Jewelers का वो ज़्यदा महंगा नहीं है that is not overvalued, लेकिन company के fundamentals को गरा deep जाए तो company के margin से वो इतने ज़्यदा बेहतर नहीं दिखाए पड रहे है तो दोस्तों IPO खुलेगा on 16th of March, 16 March से IPO खुलेगा 16, 17, 18, 16 March 17, 18 March, price band रखा गया 67 से 86 to 87, मतलब 86 से 87 रुपीज के price range में आप इसको bid कर सकते हैं लेकिन cut-off के बारे में बात करें तो 87 ही आपको bid करना पड़ेगा अगर बात करें company के IPO के बारे में, तो company सिर्फ IPO ही नहीं ला रही है, बलकि OFS भी ला रही है, IPO में 800 क्रोड वर्थ of stocks fresh issue किये जाएंगे, और OFS भी लाया गया है जो की share, जो की पुराने promoters के पाद अपने shares है, 375 क्रोड shares, promoters और shareholder as an OFS भी market में sell-off करेंगे अगर आप lucky होते हैं दोस्तों तो आपको allotment मिलेगा और allotment मिलता है, तो 23rd of March को confirmation हो जाएगा आपका allotment और 26th of March that is immediately after 10 days of opening, listing होगी 26th March को मेरे सबसे अच्छी opening होनी चाहिए, इस समय IPOs बहुत ही अच्छे subscribe हो रहे हैं अभी recently easy trip IPO almost 150 times subscribe हुआ है तो आप समझ सकते हैं, ये तो कल्यान जूलर्स तो very well priced है इसका price भी काफी very well price रखा गया है, बिल्कुल महंगा नहीं है although fundamentals में मैंने आपको जो issues raised किये वो तो आपको समझ में आयोंगे लेकिन pricing के बारे में बात करें तो कल्यान जूलर्स बिल्कुल ही महंगा दिखाई नहीं पढ़ रहा है so मेरे साब से Prima Face से IAPO is looking काफी promising दिख रहा है price to earning ratio के बारे में बात करें तो बिल्कुल ही reasonably well priced है अगर आप apply करना चाहते हो तो एक lot definitely apply करें 14,964 का एक lot में लेगा और as a retailer आप maximum 2 lakh रोपे ही invest कर सकते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों अगर आपको IPO में allotment चाहिए तो दो चीज़ें हमेशा ध्यान रखनी है पहली चीज़ तो उसका first day का performance देखो उसमें 100% subscription हो रहा है कि नहीं हो रहा है अगर 100% subscription उसका first day हो गया है तो उसमें आप बहतरीन subscription की उमीद रख सकते हैं प्लस बहतरीन listing भी expect कर सकते हैं नमबर टू दोस्तों IPO में allotment को maximize करने के लिए आपके पास multiple demat होने चाहिए और multiple demat accounts आपके different pan से linked होने चाहिए तो जितने भी लोग घर में हैं सबके नाम पर मेरे साब से account आपको खोलने चाहिए और सबके नाम से एक एक lot आप apply करें आपको definitely IPO में allotment मिलेगा तो apply करने से पहले एक बार first day wait करें 100% subscription अगर उसका first day हो जाता है that means that means it is going to get subscribed you know exponentially और अगर उसमें अच्छा subscription होता है तो of course अच्छे listing gain भी मिलेंगे that's all from my friends thank you so much for giving me precious time bye bye for now